बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to my channel cooking with Malika. उम्मीद है कि आप सब खैर आफ़ियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश और आबाद रखे, आमीन सुम्मा आमीन। तो व्यूवर्स, आज फिर एक नई और बहुत ही मुनफरिद लेकिन बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार रेसिपी लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज हम एक बहुत ही मज़ेदार किस्म का beef tikka masala रेडी करने जा रहे हैं। आप देख रहे हैं कितनी अच्छी इसकी लुक आ रही है, कितना टेम्पटिंग और कितना यमी और कितना टेस्टफुल लग रहा है। ये beef tikka masala हमने कैसे रेडी किया, इंशाल्लाह आज सारी ही बातें आपसे शेयर होंगी। लेकिन रेसिपी स्टार्ट करने से पहले आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ ही व्यूवर्स बेल आइकन भी प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि आपको मेरी नई नई वीडियोस की नोटिफिकेशन फ़ौरन से मिल सके, जो फ्री ऑफ कॉस्ट है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। तो चलिए व्यूवर्स देख लेते हैं कि हमने बहुत ही मज़ेदार सी बहुत ही टेम्पटिंग किस्म की रेसिपी कैसे रेडी की। यहाँ पे मैंने हाफ़ के जी ले लिया है बीफ, यानी कि बड़े जानवर का गोश्त है, जिसको अच्छे तरीके से गला लिया है। इस तरह के तीन कप मैंने पानी के शामिल कर दिए थे गोश्त के अंदर। और व्यूवर्स अगर आप बर्तन दे सकें तो यहाँ तक पानी की सतह थी जब मैंने पानी इसके अंदर शामिल किया था। आप इसको खूब पकाया है और इतना पकाया है कि जिससे गोश्त बिल्कुल टेंडर हो चुका है और एक मग पानी का रह गया है। तो व्यूवर्स इसको मैंने तकरीबन डेढ़ से दो घंटे तक पका लिया है। अगर आप प्रेशर कुकर में इसको गलाना चाहते हैं तो बीस से पच्चीस मिनट काफ़ी होंगे इस गोश्त को गलाने के लिए। और आप देख सकते हैं कि इसकी पीसेस मुकम्मल तौर पर टेंडर हो चुके हैं, गल चुके हैं। और व्यूवर्स इस गोश्त को गलाते हुए मैंने बस चार से पाँच अदद लहसुन के जवे यूज़ किए थे और इसके अंदर कुछ भी शामिल नहीं किया, कोई नमक वगैरह शामिल नहीं किया। अगर आप चाहते हैं कि गोश्त अच्छा गले तो आप नमक पहले मत शामिल किया करें, क्योंकि बस अगर नमक शामिल कर दिया जाए तो गोश्त देर से गलता है। तो बस अब हमने क्या करना है, इन सारी ही बोटियों को निकाल लेना है एक प्लेट में और ये जो स्टॉक है ना इसको बचा के रख लेंगे। इसको हम वहाँ पे यूज़ करेंगे जहाँ पे हमें पानी की ज़रूरत पेश आएगी। तो ये देखिए वह सारे पीसेस हमने सेपरेट कर लिए हैं, अलग करके रख लिए हैं एक साइड पे। और ये जो एक कप यखनी बची है ना इसको भी रख लेते हैं एक साइड पे। और व्यूअर्स जिस स्टेज पे भी हमें पानी की ज़रूरत पेश आएगी हम यही यखनी का इस्तेमाल कर लेंगे। तो आइए वह जो हमने गोश्त गला के रखा था ना इसको हम कर लेते हैं मैरिनेट। इसके लिए दो बड़े चम्मच मैंने ले लिया है दही के और एक बड़ा चम्मच शामिल कर देंगे इसके अंदर क्रीम का। क्रीम से क्या होगा कि बोटियाँ अंदर तक जूसी होंगी और नरम होंगी। तो बस अब हमने कुछ मसाले इसके अंदर शामिल कर देने हैं। एक टीस्पून इसके अंदर शामिल कर देते हैं सुर्ख मिर्च पाउडर, वन बाय फोर टी स्पून इसके अंदर शामिल कर देते हैं हल्दी पाउडर। स्पाइसेस आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। हाफ़ टी स्पून इसके अंदर शामिल कर देते हैं नमक, वन टीस्पून इसके अंदर शामिल कर देते हैं tikka masala powder, one by four teaspoon शामिल कर देते हैं काली मिर्च पाउडर, वन टीस्पून इसके अंदर शामिल कर देते हैं खुश्क धनिया पाउडर जो कि रोस्टेड है, हाफ़ टी स्पून इसके अंदर शामिल कर देते हैं ज़ीरा पाउडर, इसको भी मैंने रोस्ट करके यूज़ किया है। आप भी अगर चाहते हैं कि स्पाइसेस में अच्छा फ्लेवर आए तो इन चीज़ों को रोस्ट कर लिया करें। हाफ़ टी स्पून इसके अंदर शामिल कर देते हैं गरम मसाला पाउडर, ये भी रोस्टेड है।
एक टीस्पून इसके अंदर शामिल कर देते हैं अदरक का पेस्ट और एक टीस्पून ही इसके अंदर शामिल कर देते हैं लहसुन का पेस्ट। और व्यूअर्स एक टेबल स्पून इसके अंदर शामिल कर देंगे कुकिंग ऑयल और इन सारे ही स्पाइसेस को अच्छे तरीके से मिक्स कर लेते हैं ताकि व्यूअर्स सारे ही स्पाइसेस अच्छे तरीके से दही के अंदर घुल मिल जाएं और दही की फुटियाँ भी ख़त्म हो जाएं। तो ये देखिए व्यूअर्स, ये मिक्सचर तो हमने कर लिया है अच्छे तरीके से मिक्स। अब हम इसके अंदर शामिल कर देते हैं बॉइल्ड और टेंडर मीट, यानी कि खूब गला हुआ और अच्छे तरीके से बॉयल गोश्त। इसके अंदर शामिल करके इसको मैरिनेट करके तकरीबन आधे घंटे के लिए रख देते हैं। अगर आपके पास टाइम है तो आप ज़्यादा टाइम के लिए भी मैरिनेट कर सकते हैं, चाहें तो एक रात के लिए भी मैरिनेट करके रख सकते हैं। और अगर चाहते हैं जल्दी से पकाना तो हैंड टू हैंड यानी कि फ़ौरन ही इसको आप इस तरह मैरिनेट करके रखें और फ़ौरन ही पकाना शुरू कर दें, इंशाल्लाह तब भी टेस्ट अच्छा ही आएगा। तो चलिए बस एक पैन रख लेते हैं, दो से तीन टेबल स्पून इसके अंदर शामिल कर देते हैं ऑयल और इसके अंदर शामिल कर देते हैं बोटियाँ। इस रेसिपी की एक ख़ास बात यह है कि इसके अंदर ऑयल भी कम ही यूज़ होगा। इन बोटियों को हमने अलग अलग सेपरेट करके रख लेना है ताकि हर पीस को अलग से जगह मिल सके अच्छे से फ्राई होने की। तो लीजिए व्यूअर्स, सारे ही पीसेस हमने इसके अंदर शामिल कर दिए हैं और ये जो बचा है ना मटेरियल, इसको हम रख देते हैं साइड पे। इसको कहाँ यूज़ करना है इंशाल्लाह मैं आपसे ज़रूर शेयर करूँगी। तो यहाँ पे व्यूअर्स तकरीबन तीन से चार मिनट तक हम एक साइड को फ्राई करेंगे। मीडियम फ्लेम पे फ्राई करना है ताकि इसका गोल्डन सा कलर आ जाए। जैसे ही गोल्डन कलर आएगा हम साइड चेंज कर देंगे और इसी तरह साइड चेंज करते हुए इवनली सारे ही पीसेस को फ्राई कर लेंगे। चूँकि व्यूअर्स ये सारे ही पीसेस गले हुए हैं, बस हमें एक अच्छा सा इसको कलर देना है और इस तरह फ्राई करने से क्या होगा कि बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर भी आ जाएगा सालन के अंदर। तो ये देखिए व्यूअर्स, सारे ही पीसेस हमने चेंज कर लिए हैं और चेंज करके भी हमने इनको फ्राई कर लिया है और हर पीस के ऊपर अच्छे तरीके से गोल्डन कलर आ चुका है। आप यहाँ चाहें तो एक स्पून का यूज़ करते हुए इसको रोटेट करके अच्छे तरीके से फ्राई कर सकते हैं। इंशाल्लाह चार से पाँच मिनट में ही ये सारी बोटियाँ अच्छे तरीके से फ्राई हो जाएंगी और इसके ऊपर ये गोल्डन सा कलर नज़र आ रहा है ना, क्रिस्पीनेस बहुत अच्छे तरीके से आ जाएगी चार से पाँच मिनट के अंदर ही। तो यहाँ पे वह जो ऑयल बचा है इसके अंदर ही हम एक मीडियम साइज़ का प्याज जो बिल्कुल मैंने फाइनली चॉप्ड किया हुआ है इसके अंदर शामिल कर देते हैं। यहाँ पे अगर आपको ज़रूरत महसूस हो ऑयल शामिल करने की तो थोड़ा सा ऑयल और भी शामिल कर दीजिएगा। एक से डेढ़ टेबल स्पून ऑयल मैंने और शामिल कर दिया है। प्याज को हमने फ्राई कर लेना है। तीन से चार मिनट तक हमने लाइट गोल्डन कलर आ जाने तक प्याज को फ्राई करना है। फ्लेम यहाँ पे मैंने मीडियम रखा हुआ है। तो यहाँ पे बस प्याज फ्राई हो चुका है। इसके अंदर दो हरी मिर्चें और दो अदद टमाटर जिनको मैंने काट लिया है इसके अंदर शामिल कर देते हैं और उस वक्त तक टमाटर, प्याज और हरी मिर्चों को फ्राई करेंगे जब तक कि टमाटर का सारा पानी अच्छे तरीके से खुश्क नहीं हो जाता। यहाँ पे बस सारा पानी खुश्क हो चुका है टमाटर का। अब हमने क्या करना है कि वो जो मैरिनेट वाला masala रखा था ना बचा के, इसके अंदर इस स्टेज पे आके शामिल कर देना है। ये बाउल जिसके अंदर masala आपको नज़र आ रहा है इसको भी तो हमने यूज़ करना है। तो यहाँ पे थोड़ी सी यखनी मैंने डाली है गोश्त की और उसके साथ इस बाउल को साफ़ करते हुए वो पानी भी इसके अंदर शामिल कर दिया है। चार से पाँच टेबल स्पून के करीब ये पानी है। इसके अंदर शामिल करके इसको कवर करके कुक कर लेते हैं पाँच मिनट के लिए ताकि प्याज, टमाटर हर चीज़ अच्छे तरीके से सॉफ्ट हो जाए और मैश भी हो जाए। तो यहाँ पे बस तकरीबन पाँच मिनट गुजर चुके हैं। आप यहाँ पे क्या काम कर सकते हैं कि स्पैचुला या मैशर की मदद से सारा masala अच्छे तरीके से मैश भी कर सकते हैं। दो से तीन मिनट तक मसाले की भुनाई कर लेंगे।
और भुनाई मुकम्मल करने के बाद अब हम इसके अंदर शामिल कर देंगे वही बोटियाँ जो हमने आपके सामने ही फ्राई करके रखी हैं। क्रिस्पी सी मज़ेदार सी बोटियाँ हमने इसके अंदर शामिल कर दी हैं। अब हम इसके अंदर शामिल कर देते हैं पानी। पानी नहीं बल्कि वही यखनी है जो हमने निकाल के रखी थी, सेपरेट करके रखी थी, ताकि हम इसको पानी की जगह इस्तेमाल कर सकें। दो से तीन टेबल स्पून के करीब मैंने इसके अंदर यखनी डाली है और गोश्त को भून लिया है। जैसे ही पानी ड्राई होगा थोड़ा सा और आप यखनी का मटेरियल डाल दीजिएगा और इसको फ्राई कर लीजिएगा। बस यहाँ पे तकरीबन तीन से चार मिनट तक हमने गोश्त को मसाले के साथ अच्छे तरीके से भून लेना है और बाकी जो यखनी बच गई ना हाफ़ कप इसके अंदर शामिल करके इसको पका लेंगे। थोड़ी सी यहाँ पे मैंने अदरक काट के रखी है, इसके अंदर शामिल कर देते हैं। थोड़ा सा हरा धनिया के पत्ते जो कि काट के धो के रखे हुए हैं इसके अंदर ऐड कर देते हैं। इसको कवर करके तकरीबन दस मिनट के लिए लो फ्लेम पे कुक कर लेते हैं ताकि सारे ही स्पाइसेस का फ्लेवर आ जाए बोटियों के अंदर। तो ये देखिए बस तकरीबन दस मिनट गुजर चुके हैं और बहुत ही मज़ेदार सा टेम्पटिंग किस्म का beef tikka masala हो चुका है रेडी। तो बस अब हमने क्या करना है, इसको एक बारबेक्यू फ्लेवर देना है। उसके लिए मैंने एक कोयला बर्निंग के लिए यानी कि जलने के लिए रख छोड़ा था, वो अच्छे तरीके से बर्न हो चुका है, जल चुका है। एक प्याली कोई भी आपके पास हो या कोई स्पून हो रखें इसके अंदर और वो कोयला रख दें और ऊपर हल्का सा ऑयल स्प्रेड कर दें। इससे क्या होगा कि धुआं निकल के बाहर को आएगा और एक अच्छी सी स्मोक आ जाएगी इस डिश के अंदर। चलिए व्यूअर्स, कोयला हमने इसके अंदर रख दिया है, इसको कवर कर दिया है। जितनी आपको स्मोक पसंद है उतने टाइम के लिए आप कोयला इसके अंदर रख सकते हैं। मैंने तकरीबन पाँच मिनट के लिए कोयला इसके अंदर रखा है और इसकी स्मोक सारी ले ली है। तो बस व्यूअर्स, अब मज़ेदार सा बहुत ही टेम्पटिंग किस्म का हमारा beef tikka masala हो चुका है रेडी। इस डिश को आपने ज़रूर ट्राई करना है और ट्राई करने के बाद फीडबैक भी दीजिएगा कि जब आपने beef tikka masala बनाया तो कैसा बना। इंशाल्लाह आपको आपके घर वालों को बेहद पसंद आएगा। इसको सर्व कीजिए नान, चपाती, तंदूरी रोटी के साथ और खूब इंजॉय कीजिए। चलिए व्यूअर्स, इसको मज़ीद खुशनुमा बनाने के लिए इसकी थोड़ी सी गार्निशिंग कर देते हैं धनिया के पत्ते, अदरक के पीसेस और नींबू के पीसेस के साथ। इसके साथ ही व्यूअर्स इजाज़त चाहती हूँ, फिर हाजिर होंगी एक नई रेसिपी के साथ। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, मुझे भी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।